नमस्कार दोस्तों, BR Show में आपका स्वागत है आज आपके लिए बहुत ही बढ़िया 3BHK फ्लाट लेके आए हैं जिसके अंदर आपको ये फ्लाट पूरा का पूरा फुली फर्निश होके फर्स्ट एंट्री के साथ ब्रैंड न्यू कंडिशन में आपको मिलता है पूरे वीडियो में आपको इस फ्लाट का वॉक्ट्रू दिखाएंगे साथी साथ इस रोड की connectivity कहां पे बनती है वो आपको दिखाएंगे अगर आपके बास भी इस तरह की कोई भी property है जिसे आप rent out, sell out, lease out करना चाते हैं या construction या इस तरह का interior तो आप हमें contact कर सकते हैं कोई सवाल रह जाए मन में इस तरह flat code mentioned है इसे note down कीजे और हमारी जो नई मुहीम है जिसके अंदर हम आपको anchorless flat का walkthrough दिखा रहे हैं वो आपको किस तरह का response उस पर लग रहा है क्या वो आपको पसंदा रहा है क्या नहीं पसंदा रहा है प्लीज मीचे comments के अंदर mention जनके हमें जरूर बताएं ताकि हम आपके feedback पे काम कर रखाएं अब आप cinematics देख लीजे एक बार location की बात करते हैं तो ये flat रहने वाला है द्वार का mode metro station से मात्र 700 मेटर के walking distance पे उसके बाद मैं आपको दिखाते हैं इस property का walkthrough तो दोस्तों ये है हमारा floor जहां पे हम दाखिल होंगे अपने flat में सामने अभी आप lift देख रहे होंगे नहीं है तो यहां से आपको खूदना नहीं है यहां पे lift आजाएगी जब तक आप आएंगे इस floor पे हमें मिलते हैं केवल दो flat एक इस तरफ एक इस तरफ 2BH के इस तरफ मिल जाएगा 3BH के इस तरफ मिल जाएगा और आपको मिलता है यह brand new first entry flat सबसे पहले दाकिल होते हैं यहां पे आपको मिलेगा बढ़िया सा living hall जहां पे आपको सारी की सारी चीज़े लग के मिलेंगी और इस तरफ मिल जाएगा हमें बढ़िया सा TV पैनल और उपर बहुत ही बढ़िया पीले कलर क्या और diamond touch के साथ में मिलता है शैंड लेफ size की बात कर लेते हैं सबसे पहले एक, दो, तीन, चार, पांच, छे 6 मतलब 12 feet आपको इस तरह से लम्मा मिल जाता है और मिल जाता है 8 प्लस 2 10 feet आपको इस तरह से मिल जाएगा kitchen हमें काफी बड़ी मिल जाती है यहाँ पे, almost 10 feet by 6 feet 10 by 6 के size में आपको kitchen मिल जाती है सारा का सारा modular काम हो रखा है यहाँ पे और यहाँ पे taps and all लग जाएंगे इधर ventilation के लिए ठीक सामने आपको गली मिलती है, कोई shaft नहीं है यहाँ पे आपको overhead storage और इधर आपको चिमनी लगके मिल जाएगी उसके बाद यहाँ से चलते हैं हमारे first bedroom में दोस्तों यह हमारा first bedroom size की बात करते हैं तो हमें size मिल जाता है 10 feet इस तरह से लंबा और आपको मिल जाता है 12 feet इस तरह से लंबा 10 by 12 के size में आपको यह वाला बेड रूम मिलता है जहां पर बढ़िया वाल पेपर लगा हुआ है बेड आपको लग जाएगा और यहां पर आपको विंडो जो मिल रही है इसमें आपको एसी फेट हो जाएगा वेंटिलेशन बढ़िया है उपर की तरफ अगर हम देखते हैं तो हमें प्लस लाइट्स अच्छी सी मिल जाते हैं यहां से हमें शायद मिलेगी हमारी अटाच बालकनी यहां से आप सीधे जाएंगे तो आपको मिल जाएगी यहां पर हमें यह पूरा का पूरा बालकनी एरिया जो मिलता है इसी को आप अपने वाशिंग एरिया में भी तब्दील कर सकते हैं और यहां से चलते हैं हमारे common washroom में दोस्तों यह है इसका common washroom छे भाई छे नहीं है साथ ओके छे के साइज में आपको वाश्रूम मिलता है यहां पर आपकी सीट प्लेस हो जाएगी और यहां पर आपको इधर शार लगके मिल जाएगी यह रहा शार यह डाइवर्टर आपका टाइल्स लगी हुई है सब कुछ आपको लंबाएं मिलती है दोस्तों के लिए यहां पर वेंटिलेशन के लिए शाफ्ट है सामने दो बड़िया साइस की वाड्रोब्स लगी है और उपर को वर कंसील का काम हो रखा है इधर से आएंगे हमारे थर्ड बेड्रूम में यह सबसे बड़ा बेड्रूम होने वाल दस फीट के आपको चोड़ा ही मिलती है आपने कई बार यहां की प्रॉपर्टी देखी होंगी सेल पर बहुत लोग डालते रहते हैं रेंटर पर बहुत कम लोग डालते हैं इधर आईए यहां पर दिखाते हैं आपको बड़िया वाश्रूम साइज छे बाए छे अल्मोस् बड़िया जबरदस्त है साइज अच्छा है यहां से आ जाते हैं हमारे लिविंग हॉल में वापस सो दोस्तों बड़िया अजा फ्लाट है ब्रैंड न्यू फ्लाट है आपको सारे समान के साथ में मिल सकता है यह वाला फ्लाट मात्र 30,000 रुपे में 30,000 ओनली और वक्त के स इसका अभी रियल टाइम में बड़िया फ्लाट है बाकी आप से मिलते हैं अगली वीडियो में अगर आपके पास भी इस तरह की कोई भी प्रॉपर्टी हो जिसे आप रेंट आउट सल आउट करना चाहते हैं गिवस अ कॉल और ड्रॉप अस और वाट्साप अगर हम कॉल न अगले वीडियो में नवश्का अगले वीडियो में नवश्का